स्वागत है आप सभी का civil site knowledge में। आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक है लेआउट करने के बाद जब कभी भी आप कॉलम का लेआउट करते हैं उसके बाद कॉलम अपने पोजीशन पे कैसे खड़ा करते हैं, ये मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। वीडियो आप लास्ट तक देखें। पिछला वीडियो मैंने बताया हूँ कॉलम लेआउट कैसे करते हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। ये देखिए इसका लेआउट हो चुका है और इसका जो बॉटम जाल है, जो मेस है, जाली इस पर सेट किया जा रहा है, तब जाके आपको कॉलम कास्टिंग करने के लिए कॉलम खड़ा किया जाएगा। ओके, तो वीडियो आप लास्ट तक देखिए। देखिए होता क्या है, जब कभी भी आपको कॉलम चाहे किसी भी बिल्डिंग का पार्ट हो चाहे कोई भी हो, पहले लेआउट होता है एज पर डायमेंशन। यहाँ पे देखिए लेआउट नहीं है हुआ है, तो लेआउट करने के सही तरीका क्या होता है मैं पिछला वीडियो में बताया हूँ, आप जाकर देख सकते हैं। फिर भी एक रफ आइडिया मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए क्या करते हैं, जो ग्रिड लाइन होता है, जैसा कि मैंने बताया ग्रिड लाइन क्या होता है, सेंटर लाइन, कॉलम का सेंटर लाइन पे आपका मार्किंग पॉइंट होता है, उस पर आपको धागा बंधवा लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं पूरे आपका जहाँ जहाँ मार्किंग करना है ये धागा बन चुका है ग्रिड लाइन पे। ओके, अब दोनों का जो क्रॉस आएगा, जैसे कि इसको मैं फोकस कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे डबल प्लस बन रहा है, तो प्लस के नीचे आपको प्लम से मार्कर से मार्क कर देना है, ये कॉलम का सेंटर लाइन हो गया। ओके, या तो सेंटर लाइन हो सकता है या तो ऑफसेट हो सकता है, ये ड्राइंग पे डिपेंड करता है कि ड्राइंग कैसा है, ऑफसेट है किधर, कॉलम बाहर है किधर ज़्यादा है। मैं पिछला वीडियो में बताया भी हूँ, उसमें आपको बेटर समझ में आएगा। ओके, तो इस तरह आपको लेआउट करना होता है। आज मैं आपको बेसिकली बताने जा रहा हूँ कि कॉलम अपने पोजीशन पे खड़ा कैसे करते हैं। तो वीडियो आप लास्ट तक देखिए। मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। ओके, आप देख रहे हैं यहाँ पे कॉलम कास्टिंग हो रहा है, यानी कि footing कास्टिंग हो रहा है आपका। ये पाइल कैप है, एक्चुअली ये पाइल कैप डल रहा है, पाइलिंग हुआ है और उसके बाद लेआउट करके ये कास्टिंग हो रहा है। कास्टिंग होने से कैसे चेक करते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए यहाँ पे कॉलम का प्लम्ब हो रहा है। प्लम कैसे करना है बहुत ही इंपॉर्टेंट, civilengineer को तीन चीज़ आना चाहिए, लाइन, लेंथ यानी प्लम्ब आना देखना आने चाहिए, डायमेंशन यानी ड्राइंग देखने आना चाहिए, और आपको वाटर लेवल, तीन चीज़ मेंटेन करना है। अब चलिए इसको हम ये देखिए सेंटर में जो दिख रहा है ये सेंटर लाइन है, ब्लैक से जो मार्क दिया है ये सेंटर लाइन है इस कॉलम का, और इस पोजीशन पे आपको कॉलम को खड़ा करना है। देखिए कॉलम पहले से मेकिंग करके तैयार है। ये छोटा कॉलम है, 10 बाई 10 इंच का कॉलम है, इसलिए इजीली दो लोग इसको लिफ्ट करके ला देंगे। अगर हैवी कॉलम होगा तो फिर इसी जगह पे आपको प्लेस करके बांधना होता है, मेकिंग करना होता है। नीचे में देखिए कवर ब्लॉक लगा हुआ है, ध्यान दीजिए जो नीचे में गुटका टाइप के जो दिख रहा है ये कवर ब्लॉक है। कवर ब्लॉक जरूर लगवाएं, अगर आपके साइड पे लग रहा है कि नहीं लग रहा है कमेंट करके आप बताएँ। अब देखिए क्या होता है कि जो जैसे ही जाली फिक्स हो गया तो इसमें कॉलम को लिफ्ट करके इसके सेंटर लाइन पे फिक्स किया जाएगा और बाइंडिंग वायर के मदद से और सपोर्ट के मदद से जो बल्ली होगा बाँस उसके मदद से इसको कॉलम को स्ट्रेट खड़ा किया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए कास्टिंग होने के लिए कॉलम को प्लम किया जा रहा है, चेक किया जा रहा है। कास्टिंग अदर दूसरे साइड स्टार्ट भी है, आप देख रहे हैं कि एक तरफ कास्टिंग हो रहा है, एक तरफ लेआउट हो रहा है। तो ये आपको मल्टी काम करना होगा ताकि कोई काम आपको स्टॉप ना हो। ओके, तो यहाँ पे देखिए कॉलम अपने पोजीशन पे खड़ा हो गया और ये अपने एक्सपीरियंस बेस के तौर पे सेंटर लाइन मैच कर रहे हैं। जो बारबेंडर हैं ये अपने अनुभव के तौर पे इसको कर रहे हैं, फिर इसको चेक कराएंगे, इसको फिक्स कर लेंगे। ओके, देखिए आप ये फिक्स कर रहे हैं। फिक्स करने के बाद ये प्लम देखेंगे, प्लम देखेंगे थोड़ा बहुत इधर उधर आएगा तो उसको एडजस्ट कर लेना होता है। जाली को डिस्टर्ब नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। नीचे में जो मेस है उसको डिस्टर्ब नहीं करना है क्योंकि वो अपने सेंटर लाइन से इधर उधर होता है। आपको जो भी करना है कॉलम का जो वर्टिकल बार है इसी को आपको इधर उधर मूव करना होता है लिफ्ट करके। क्या करते हैं लोग सेंटर में नहीं आते तो कॉलम को जाली को ही तो हल्का सा घसका देते हैं, तो वैसे आपको नहीं करना है, इसलिए ये देखा जा रहा है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे चेक किया जाएगा। पहले इनको कर लेने दीजिए, उसके बाद मैं आपको चेक करने के लिए बताऊंगा। देखिए अपने पोजीशन पे तो ये आप खड़े कर लिए, लेकिन आप कैसे चेक करेंगे कि ये अपने पोजीशन पे खड़े हैं, दो तरीका मैं आपको बताऊंगा और दोनों एकदम परफेक्ट होगा कि सेंटर लाइन मैच कर रहा है कि नहीं होगा। एक तो आउटर में आप धा, धागा बांध करके सेंटर लाइन से वर्टिकल आप चेक कर सकते हैं। ग्रिड लाइन का आउटर में धागा बांधिए और उसे आप चेक कर सकते हैं। वो थोड़ा लंबा प्रोसेस होता है लेकिन इजी प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। देखिए इन्होंने अपने अनुसार इन्होंने क्या किया, चेक कर लिया। अब इसको हमको प्लम चेक करना है। तो प्लम कर, चेक करने के लिए जो स्टीरफ होते जो रिंग होता है उसका सेंटर लाइन निकाल लीजिए। यानी कि दो अगर 10 इंच का स्टीरफ है तो उसको 5 इंच पे मार्क कर दीजिए। देखिए चौक से मार्क हो रहा है सेंटर लाइन। अब प्लम भी है, अब ये आपको प्लम देखेंगे, दो जगह करेंगे। इसी तरह हम टॉप में भी करेंगे दो जगह और एक दूसरे साइड भी करेंगे। देखिए ये दूसरे साइड भी मार्क कर रहे हैं। आपको भी कराना होगा कि ये वर्टिकल एकदम स्ट्रेट सीधा खड़ा है कि नहीं है। ओके, तो मार्क करने से ये होता है कि एक बार प्लम देखिएगा, जिधर घुमा रहेगा जिधर टिल्ट रहेगा वो आपको यहाँ पे मालूम चल जाएगा। लेकिन एग्जैक्ट सेंटर लाइन पे है कि नहीं ये भी आपको चेक करने होना चाहिए। पहले इनको मार्क कर लेने दीजिए, फिर आपको ये प्लम दिखाएंगे यानी साहुल दिखाएंगे ये साहुल में है या नहीं है। आपको साहुल के साथ साथ नीचे का जो सेंटर लाइन है वो भी आपको देखना है। देखिए अब ये साहुल गिराएंगे, देखिए कैसे पकड़ना होता है। देखिए जो ऊपर में जो मार्क किए हैं, देखिए ये जो मार्क है उस पर रखेंगे और नीचे की तरफ दिखाएंगे। अगर ये प्लम में होगा, यानी स्टेट में होगा तो ये आपका दोनों, यानी कि बॉटम का जो सेंटर लाइन जो रिंग का मारे हैं, जो हल्का सा चौक दिख रहा है यहाँ पे, ये और ऊपर वाला दोनों आपको मैच करेगा, और प्लस में नीचे का सेंटर लाइन देखिए यहाँ ये चौक जो मैं मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे आपको मैच करेगा। देखिए कर रहा है, थोड़ा का थोड़ा सा आपको ये क्या है, आपको थोड़ा सा घुमाना पड़ेगा, यानी कॉलम को शिफ्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ये प्लम में एग्जैक्ट नहीं आ रहा, पाँच एम एम का भी अंतर है। और नीचे में भी जो मार्क है वहाँ पे देखिए दिखाना पड़ेगा, लेकिन आपको क्या करना है, नीचे में मार्क प्लम नहीं जा सकता है क्योंकि कॉलम का स्टील है। ओके, ऐसे अगर स्टील वहाँ पे ना हो तो एकदम सेंटर लाइन पर ड्रॉप करेंगे तो वहीं सेंटर लाइन मार्किंग पे एकदम गिरेगा। तो देखिए दूसरा तरीका ये है कि कलम का रिंग में हम सेंटर लाइन निकाल लेंगे पाँच इंच पाँच इंच जैसे मान लीजिए एग्जांपल बताए हैं, और दोनों तरफ धागा बांध देंगे, यानी प्लस बना देंगे उस धागा को, देखिए बनाया जा रहा है। और इसका जो सेंटर होगा, ये इसका सेंटर नीचे वाले सेंटर से मैच करना चाहिए। देखिए ये ये थोड़ा डिफिकल्ट है, मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि सेंटर लाइन आपका जो देख रहे हैं, सेंटर लाइन जो नीचे में है वो आपका मैच करना चाहिए। और यहाँ पे अगर प्लम हम गिराए हैं तो सरिया आ रहा था, इसलिए मैं आपको ऐसा चेक करा रहा हूँ कि सेंटर पे है कि नहीं। प्लम में तो कोई चेक करा देता है, ओके, कहीं भी खड़ा कर दीजिएगा प्लम में हो सकता है, लेकिन जो आपने लेआउट किया है उसका सेंटर लाइन पे ये कॉलम खड़ा है कि नहीं है, पोजीशन पे है कि नहीं, ये चेक करेंगे। अब देखिए जो कॉलम जो थ्रेड है, धागा है, उसका जो क्रॉस हो रहा है उसके सेंटर पे प्लम नीचे तक देखेंगे उसके सेंटर में जा रहा है कि नहीं जा रहा है, यानी वहाँ तक आपको प्लम जाना चाहिए, उसको मैच करेंगे। देखिए ये एकदम परफेक्ट है, ये डिफ़िकल्ट होता है। मैं नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लाने वाला हूँ कि कैसे फिर चेक करते हैं कास्टिंग करते समय। जब इसको कास्टिंग करना होगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।